तो नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, एक बात हमेशा के लिए याद रखो कि बातों के पक्के बनना भी बहुत ज़रूरी है। जिस इंसान की बातों की वैल्यू नहीं होती, जिस इंसान की बातों में पकड़ नहीं होती, जिस इंसान के बातों में एक मजबूत सा प्रॉमिस नहीं होता, उसकी बातें बातें ही रहती है। बातों के पक्के बनो, किसी को जबान दी है कि ये काम मैं कर दूंगा तो तुम्हें हर हाल में उसे पूरा करना है। भले सामने वाला उसकी वैल्यू करता है नहीं कर, करता है, भले सामने वाला वो समझता है नहीं समझता है, उससे हमको कोई लेना देना नहीं है। हमको अपने तरीके से राइट रहना है। हम सही है, हम जो बोलते हैं उसके पक्के हैं। दिल को एक अलग सा सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए। हाँ मैंने वो बोला दिया था तो मैंने कर दिया, हाँ मैंने वो कहा था तो मैंने कर दिया। ऐसा ना हो कि मैंने बोला था फिर मैंने ही उसको इग्नोर कर दिया, चलो ऐसा रहने दो, ऐसा चलता है। तो फिर उसको बातों के पक्के वाले इंसान नहीं कहा जाता। फिर तुम बातें ही ऐसी करते हो जो जिसका कोई वजूद नहीं है, बस बोलते हो, बक बक करते हो। और बक बक करने वाले उनकी वैल्यू नहीं होती, उनको हर लोग इग्नोर करते हैं। फिर ये बोलते हैं कि ये तो बस बातें करता है, ये तो बस बोलता है, उससे कोई उसकी बातों का कोई मतलब नहीं, उसको तो सुनो ना सुनो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। समझ रहे हो मेरे दोस्त? तो जहाँ पे तुम बोल दो तो उस चीज़ को पूरा करो। जहाँ पे तुमने कह दिया तो उस चीज़ को पूरा करने के लिए अपने हंड्रेड परसेंट दो। कुछ भी हो जाए, मैंने बोला है तो मैं पूरा करके रहूँगा। गट फीलिंग लाओ अंदर की, हाँ मैं करके रहूँगा, मेरी इज्जत का सवाल है, मेरे सेल्फ रिस्पेक्ट का सवाल है। समझ रहे हो? तो चीज़ यहाँ पे यही लागू पड़ती है कि बातों के पक्के इंसान बनो। या तो बोलो मत, और बोलो तो करो। और ऐसे इंसान बनोगे तुम, दिन ब दिन ऐसे अगर प्रॉमिस देते रहोगे और उसको पूरा करते रहोगे, ये सही मायनों में सौ परसेंट सही बात है। समझ रहे हो? इंसान ऐसे बनो जिसकी बातों का वजूद हो, ना कि बोलते जाओ और काम कुछ ना करो, ना कि बोले बोलते गए जिसकी बातों का कोई वजूद ना हो, कभी उसकी वैल्यू नहीं होगी। I hope मेरी बात समझ में आई होगी। अगर वीडियो काम का है, वीडियो को लाइक करो। फिर से मिलता हूँ एक नए वीडियो में।